हे गाइज नमस्कार, आप लोगों का top ten classes में हार्दिक स्वागत है। और गाइज आज की लेक्चर में हम लोग चर्चा करने वाले हैं अवतल दर्पण द्वारा प्रतिबिंब बनना और आज लास्ट स्थिति का हम लोग चर्चा करेंगे, यानी हर एक स्थिति का प्रतिबिंब कहाँ बना, कैसे बना। गाइज इससे पिछले वाले क्लास में हम लोगों ने एक दो क्लास जो भी आई है हर एक क्लास में हमने सीखा है। आज की क्लास में हम लोग चर्चा करने वाले हैं, किस टॉपिक की चर्चा करने वाले हैं, दो टॉपिक का चर्चा करने वाले गाइज। तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा और वीडियो को पूरे अटेंड करके जाएंगे तो उम्मीद नहीं, एक आशा है और फुल गारंटी है कि आपको ज़रूर समझ में आएगा गाइज। तो क्या है, जब वस्तु मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच हो तब कहाँ होगा, अवतल दर्पण का उपयोग करना है। तो भाई साहब पहली स्थिति, लास्ट स्थिति है जब वस्तु मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच हो तो उस वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनेगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या बनाएंगे, सबसे पहले अवतल दर्पण का निर्माण करेंगे। चलिए एक अवतल दर्पण का निर्माण कर लिए। जो दर्पण पीछे से कलई किया जाता है, जो पीछे से पेंट होता है, वो कौन से दर्पण कहलाते हैं, अवतल दर्पण कहलाते हैं। फिर हम लोग क्या बना लिए, एक मुख्य अक्ष का निर्माण कर लिए। क्या कर लिए, एक मुख्य अक्ष का निर्माण। उसके बाद ये इसका ध्रुव हो गया, ये इसके क्या हो गए, मुख्य फोकस हो गए, और ये इसके क्या हो गया, वक्रता केंद्र यानी सी हो गया। अब इस बार वस्तु कहाँ पर रखना है गाइज, आप देखिएगा इस बार वस्तु आपको मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच, तो मुख्य फोकस आपका ये है, ध्रुव ये है, तो गाइज इनके बीच रखेंगे। तो आइए रख लेते हैं। ये देखिए किसी वस्तु को मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच रख देते हैं, ठीक, रख दिए। अब ये वस्तु रखे, ये वस्तु हो गया ए और बी, ठीक। पहला नियम लगाइए, मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश किरणें, मुख्य अक्ष के समांतर चलने वाली प्रकाश किरणें जब ये दर्पण से टकराती हैं तो दर्पण से टकराने के पश्चात कहाँ से होकर जाती हैं, मुख्य फोकस से होकर जाती हैं। कहाँ से होकर जाती हैं, मुख्य फोकस से होकर जाती हैं। ये पहला नियम लगा लिए। दूसरा नियम आपने क्या पढ़ा था, दूसरा नियम आपने पढ़ा था वक्रता केंद्र सी से, वक्रता केंद्र सी से होकर जाने वाली प्रकाश किरणें, वक्रता केंद्र सी से होकर जाने वाली प्रकाश किरणें जब दर्पण से टकराती हैं तो टकराने के पश्चात पुनः उसी माध्यम में क्या हो जाती है, वापस लौट जाती है। तो आप देख रहे होंगे कि ये दोनों किरणें जैसे जैसे आगे बढ़ती चली जा रही हैं वैसे वैसे एक दूसरे से दूर होती चली जा रही हैं। तो हम उम्मीद के साथ नहीं पूरा ये कह सकते हैं कि ये दोनों किरणें आगे जैसे बढ़ाएंगे वैसे बढ़ती चली जाएंगी, वैसे फैलती जा रही हैं, यानी ये एक दूसरे को काटने वाली नहीं है, एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं करेंगी गाइज। तो हम लोग इन किरणों को पीछे की तरफ बढ़ाते हैं, इस किरण को पीछे की तरफ बढ़ाते हैं, ठीक, और इस किरण को भी पीछे की तरफ बढ़ाते हैं।
ठीक, तो पीछे की तरफ बढ़ाने पर आप देखते हैं कि ये एक दूसरे को यहाँ पर काटती है, तो जहाँ काटती हैं वहीं वस्तु का क्या बन जाएगा, प्रतिबिंब बन जाएगा। तो ये प्रतिबिंब बना, तो प्रतिबिंब क्या बना, प्रतिबिंब बना ए डैश और क्या बना, बी डैश। तो गाइज आप ध्यान दीजिएगा, ये जो प्रतिबिंब बना है वो वस्तु से क्या है, बड़ा है, वस्तु से क्या है, बड़ा है, और दर्पण के पीछे बना है, इसीलिए तो ये कौन सा प्रतिबिंब हो गया, आभासी हो गया। क्या हो गया, आभासी हो गया। कहाँ पर बनेगा, दर्पण के पीछे बनेगा, दर्पण के पीछे बनेगा, सीधा बनेगा, आभासी बनेगा और वस्तु से बड़ा बनेगा। तो ये पॉइंट नोट करते हैं। सबसे पहला चीज, प्रतिबिंब वस्तु से बड़ा बनेगा। क्या बनेगा, बड़ा बनेगा। दूसरा पॉइंट क्या नोट करेंगे, जो प्रतिबिंब है, जो प्रतिबिंब है वो क्या होगा, आभासी बनेगा। क्या बनेगा, आभासी बनेगा। और उसके साथ साथ तीसरा पॉइंट क्या नोट करेंगे, प्रतिबिंब प्रतिबिंब सीधा बनेगा। क्या बनेगा, सीधा बनेगा। अगला पॉइंट क्या नोट करेंगे, चौथा पॉइंट क्या है, प्रतिबिंब दर्पण से पीछे बनेगा। प्रतिबिंब दर्पण से दर्पण से पीछे बनेगा, पीछे बनेगा। तो ये चार पॉइंट आप क्लियर कर दीजिएगा। और गाइज इसी स्थिति के साथ आपके जो दर्प अवतल दर्पण की जितनी स्थितियां थी सभी कंप्लीट हो जाती हैं। अगर किसी भी स्थिति में प्रतिबिंब बनाने में या प्रतिबिंब बनाने में आपको कोई दिक्कतें आए तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट कीजिएगा, और नहीं तो अगर समझ में आ जाएंगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। चलिए हम लोग अगले टॉपिक की चर्चा करते हैं, अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ किया जाता है। अवतल दर्पण का उपयोग, तो अवतल दर्पण जैसे मान लीजिए जो बड़े अवतल दर्पण हो और छोटे अवतल दर्पण, यहाँ दो भागों में हम लोग समझेंगे। एक बड़ा अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ करेंगे, एक छोटा अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ करेंगे। अब कहेंगे सर बड़ा अवतल दर्पण और छोटा अवतल दर्पण कहने, तो गाइज बड़ा अवतल दर्पण यानी जिसके द्वारक बड़े हों। अब कहोगे सर द्वारक यानी ये वाला भाग, ये वाले भाग जिसके जितने बड़े होंगे वो उतना बड़ा अवतल दर्पण होगा, और जितना छोटा होगा वो उतना छोटा दर्पण होगा। तो अवतल दर्पण का जो पहला उपयोग होता है, जो बड़े अवतल दर्पण होते हैं वो बड़े अवतल दर्पण का उपयोग जो है, जो मनुष्य लोग होते हैं वो दाढ़ी बनाने के लिए करते हैं। किसके लिए करते हैं? दाढ़ी बनाने के लिए करते हैं। मैंने क्या बताया, पहला अवतल दर्पण का उपयोग क्या करते हैं, दाढ़ी बनाने के लिए क्या किया जाता है, वो बड़ा अवतल दर्पण होता है, आप लोग देखे होंगे, ठीक। उसके बाद उसके बाद क्या होता है और क्या करते हैं, जो छोटा द्वारक का अवतल दर्पण होता है, जो छोटा द्वारक का अवतल दर्पण होता है, ये जैसे ये इस प्रकार आप देखिए, ये छोटे द्वारक के अवतल दर्पण है, तो ये अवतल दर्पण प्रकाश को परावर्तित करने के लिए किया जाता है। किसको? प्रकाश को परावर्तित करने के लिए। देखिए इनसे टकराती है प्रकाश किरणें क्या हो जाती है, परावर्तित हो जाती है। तो भाई साहब छोटे अवतल दर्पण का उपयोग प्रकाश को परावर्तित करने में किया जाता है और बड़े अवतल दर्पण का उपयोग दाढ़ी बनाने के लिए किया जाता है। फिर आते हैं फिर से एक समझते हैं। अब बड़े अवतल दर्पण का उपयोग जो है सर्च लाइट में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? सर्च लाइट में किया जाता है। जैसे कि जो समुद्र में, समुद्र जहाँ रहते हैं, समुद्र के किनारे जो आपके लगे रहते हैं, तो वहाँ जो सर्च लाइट होते हैं वहाँ बड़े अवतल दर्पण के द्वारक लगाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि जिससे जो है जो दूर की वस्तुएं हैं वो दूर की वस्तुओं को भी देखा जा सके, आसानी से देखा जा सके। और उसके बाद छोटे अवतल दर्पण का उपयोग टेबल लैंपों में किया जाता है। कहाँ किया जाता है? टेबल लैंप, जैसे आप लोग पढ़ते होंगे तो टेबल लैंप रखते होंगे, तो वो क्या करता है, वो बहुत कम जगहों में ज़्यादा फोकसित करता है, ज़्यादा प्रकाश देता है। तो भाई साहब छोटे अवतल दर्पण का उपयोग टेबल लैंपों में भी किया जाता है। क्यों किया जाता है? क्योंकि जिससे अधिक मात्रा में प्रकाश मिल पाए, एक जगह पर अधिक मात्रा में प्रकाश मिल जाए। तो लिख लेते हैं, ऐसे लिखते हैं, बड़े द्वारक वाले अवतल दर्पण का उपयोग, अवतल दर्पण का उपयोग दाढ़ी बनाने में, दाढ़ी बनाने के प्रयोग में लाया जाता है, बनाने के प्रयोग में करते हैं। ठीक। दूसरा पॉइंट क्या है? छोटे द्वारक, छोटे द्वारक वाले अवतल दर्पण का उपयोग, अवतल दर्पण का उपयोग, ठीक, प्रकाश किरणों को, प्रकाश किरणों को परावर्तित करने में करते हैं, प्रकाश किरणों को परावर्तित करने में करते हैं। ठीक है, ये बातें आपकी क्लियर हुई। तीसरा पॉइंट क्या लिखते हैं? तीसरा पॉइंट क्या कि बड़े द्वारक वाले, बड़े द्वारक वाले अवतल दर्पण का उपयोग, अवतल दर्पण का उपयोग सर्च लाइट, सर्च लाइट स्टीमरों, किसमें? स्टीमरों, क्या होता है गाइज? सर्च लाइट स्टीमरों में किया जाता है, लाइट ना में किया जाता है।
क्यों किया जाता है? जिससे दूर की वस्तुएं जिससे दूर की वस्तुओं दूर की वस्तुओं को देखा जा सके को देखा जा सके। ठीक। अगला उपयोग क्या होता है? जो छोटे छोटे द्वारक वाले अवतल दर्पण का उपयोग अवतल दर्पण का उपयोग छोटे द्वारक वाले अवतल दर्पण का उपयोग कहाँ करते हैं? डाक चिकित्सक क्षेत्रों में किया जाता है, चिकित्सक क्षेत्रों में किया जाता है किया जाता है। तो इस प्रकार गाइज अवतल दर्पण का उपयोग हम लोग करते हैं। ठीक, तो आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा और आज की क्लास की, आज के सेशन की हम लोग यहीं समाप्ति करते हैं। अगर क्लास आपको पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।